जी नाज़रीन, welcome back to the show. आप लोग देख रहे हैं ईद कुर्बा की स्पेशल ट्रांसमिशन जो कि सजाई गई है रौनकों से भरपूर आप लोगों के लिए। ईद कुर्बा आपको आज ईद का पहला दिन है, जो तैयारी वैयारी कर ली है हमारी बहनों ने ना, वो किचन में जाके ज़रा फुल टाइम जो है एक्टिव होकर खाना बनाती हैं। मैं आपको तहे दिल से जो है वो सल्यूट पेश करना चाहूँगी, क्योंकि किचन में काम करना बहुत मुश्किल होता है और ईद पे भी नए नए कपड़ों के साथ, अच्छे अच्छे मूड के साथ, बच्चों की ख्वाहिशों को मद्देनज़र रखते हुए उनके लिए खाने बनाना बहुत बड़ी बात है। तो मेरी बहनों को मेरी तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक हो। खाना पकाते पकाते एंजॉयमेंट करें और एंजॉय करें अपने दिन को। और इस दिन का आगाज जब इतनी खूबसूरती के साथ हुआ है, तो हम जब कलेजी का जिक्र कर रहे हैं, कलेजी सबसे पहले बनती है हमारे घरों में, तो शेफ की जानिब बढ़ते हैं, देखते हैं शेफ नौरीन कितनी कलेजी जो है वो पक चुकी है।
कहकशां, कलेजी ऑलमोस्ट डन है।
ठीक है,
अब मैं इसमें थोड़ी सी हरी मिर्चें डालूंगी।
ओके,
ठीक है, हरी मिर्चें डाली, बाकी हम ऊपर से सजा देंगे। और थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी हरा धनिया, और फिर हम इसको थोड़ा मिक्स करेंगे। ये हमारी डन हो गई है।
सुबहान अल्लाह, बहुत अच्छा अरोमा, जबरदस्त अरोमा जो है हमारे पूरे सेट पे फैल चुका है।
कितनी मुश्किलों से गाने गिरे हमारे।
अच्छा, गानों का अरोमा भी आ रहा है और कलेजी का अरोमा भी आ रहा है।
बहुत।
आप नान मंगवा लो।
हाँ, बस हम नान मंगाते हैं।
नान मंगवा लो, बैठ जाते हैं खाना
नहीं, फोक से खा ले, फोक से ज्यादा मजे की लगेगी।
कहकशां को इतने पसंद है, कहकशां हमारी केक पर रख के खाती है, आपको पता है?
केक पे रख के खाती है।
नहीं, केक पर तो नहीं, केक मीठा और तीखे का combination I don't like it.
Chips पे रख के
मैं तुम्हें एक बात बताऊं, सबसे बेस्ट जो होता है ना मीठा और तीखा या स्वीट एंड सॉर जो, और जो थोड़ा सा चिली वाला, जो सबसे ज्यादा फ्लेवर जो है वर्ल्ड में यही खाया जाता है।
अच्छा, मुझे वो मुतंजिन जो कहते हैं ना बिरयानी के साथ जर्दा
मीठा और तीखा मिक्स करके खाया जाता है।
बिरयानी के साथ जर्दा, तो
मिलाकर, वो मुझे बहुत पसंद है।
नहीं, आप ये देखें, आप ये देखें कि दुनिया में या हमारे सब कॉन्टिनेंट में चाट खाई जाती है, वो
इतना तड़ावा मुंह बनाया तुमने तो ना पसंद हो।
जी
खट्टी, मीठी और तीखी दोनों तीनों होती है, तब जाके वो जो फ्लेवर इनहेंस होता है।
बिल्कुल फ्लेवर एनहांस होता है। तो चलो जवेरिया की बात को वैसे तो मैं कोई मायने रखती नहीं जवेरिया की बात, लेकिन जब आप शाजिया जी ने इसकी
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हद है यार, खुल्लम खुल्ला दुश्मनी है इसकी मेरी।
नहीं, रियली ये सच है कि जो आपका सबसे ज्यादा ना तीखा, मीठा और ये जिसको कहते हैं
नहीं, वैसे इनकी बात बहुत वो है कि चाट खाई जाती
हनी भाई, हनी भाई पूछूं सर्व कर दूं?
खट्टा, ये सब मिक्स करके जो है ना सबसे ज्यादा वर्ल्ड में यही टेस्ट मशहूर है।
हो गया।
अच्छा, मैं आपको एक मजे की बात बताऊं, मैं एक चीज और खाती हूँ बड़े शौक से।
बताइए जी।
आपने ये पापे तो आपको पता है सबको ना,
बिल्कुल,
चाय पापे
शुगर फ्री पापे मैं खाती हूँ, उनके साथ में ऑमलेट, वो मुझे बड़े मजे का लगता है, इतने का लगता है।
वाह, बहुत अच्छा लगता है।
और दाल और पापे आप खाएं, इतना मजा आता है, शुगर फ्री पर।
क्रिस्पी पापे के साथ बड़ा ऑमलेट बहुत क्रिस्पी बहुत अच्छा लगता है।
बिल्कुल। और अब जो है वो रेसिपी मुझे लगता है कि बन चुकी है शेफ नौरीन की। शेफ नौरीन, कितना टाइम दरकार है?
बस अब मैं सर्विंग की तरफ आ रही हूँ।
भाई
ठीक है, आप सर्विंग की तरफ आइए।
ये तो अपने अपने कांटे निकाल लें आप।
कितना टाइम है नाजरीन? ये सर्विंग का जो सेशन है वो है आपका और हमारा सबका फेवरेट, क्योंकि शेफ नौरीन जब प्रेजेंटेशन करती हैं तो हम लोग रह जाते हैं हैरान और हो जाते हैं थोड़ा परेशान कि शेफ नौरीन इतनी खूबसूरती से कैसे कर लेती हैं सारे काम। तो देखते हैं शेफ नौरीन आज कौन सा प्रेजेंटेशन का नया तरीका लेके आई हैं। Over to you chef Naureen.
ये देखें सर्विंग शुरू हो गई है, टमाटर भी गल गए हैं, दही भी इसमें हो गया, बहुत चटपटा सा बना है कहकशां ये।
वाओ, मेरे मुंह में तो पानी आ चुका है और मैं ज़रूर ट्राई करूंगी शेफ नौरीन के खाने, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता।
मुझे तो दो चीज़ों का इंतजार है इसमें, एक वो जो उन्होंने ड्राई टोमेटो डाले थे, एक वो उसका क्या आ रहा होगा फ्लेवर, दूसरा कड़ी पत्ते का, वो मैं अज्यूम कर रही हूँ कि वो कैसा होगा उन दोनों का।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। दूसरी जो है प्लेटर शेफ नौरीन ने सजाने के लिए ले आई है, क्योंकि आपको पता है हमारी शेफ है एक तरह से प्रेजेंटेशन तो करती नहीं है, <laughs> दो तरह से प्रेजेंटेशन करके दिखाएंगी आपको। आज भी ईद के दिन भी हम लोग जो है वो आप लोगों की मोहब्बत में देखें कितना ख्याल रखते हैं। जो दिन बनता है कलेजी पहले दिन, वही हमने आपने अपने शो में भी रेसिपी बनाई है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग भी बनाएं कड़ी और अपने कलेजी और हो जाए कड़ी पत्ता जो है वो जबान पे चढ़ गया।
अब अच्छी लग रही है खुशबू, खुशबू कच्ची थी तब नहीं अच्छी लग रही थी, अब
और कलेजी का सबसे बेस्ट पार्ट क्या है कि उसको छोटे छोटे पीसेस में कटवा लिया करें अपने कसाई से, या आप लोग खुद काट लें, तो अगर बड़े बड़े पीस वो अंदर से वो कच्ची रहती है, वो गलती नहीं है।
ठीक है।
शेफ कुछ तो काम हमारी औरतों को करने दीजिए, सब बेचारे
हाँ।
मैं वही कह रही हूँ, तो आप लोग काट
लोग आए यहाँ।
नहीं भाई, कलेजी काटना बहुत मुश्किल काम
लें या कसाई।
बिल्कुल, वाह, what a beautiful
है।
अच्छा शेफ Naureen से मुझे एक चीज़ और पूछनी थी,
view.
जी
बिल्कुल
ये जो आपने ड्राई टोमेटोज हैं ये आपने खुद ड्राई किए हैं या कैसे कैसे
जी, मैंने खुद ड्राई किए हैं सन ड्राई टोमेटोज जी। सन के मतलब 2 हफ्ते के लिए नेटिंग करके रख दें, बीच का वाटरी पार्ट निकाल के, ये ड्राई हो जाएंगे, बिल्कुल सूख जाएंगे, फिर इसको आप ग्राइंड कर लें, बस ये आपका पाउडर तैयार है।
नेटिंग है? अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, अच्छा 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 अच्छा, वाह,
अच्छा, हम इनको किस किस चीज में यूज कर सकते हैं?
इटालियन पास्ताज में यूज कर सकते हैं आप, पास्ता बनाती होंगी
हम्म,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो बस उसमें आप यूज करें।
बिल्कुल, वाह वाह शेफ नौरीन,
और आपके हस्बैंड का तो फेवरेट है पास्ता, क्योंकि हमें पता है हमारे एक फ्रेंड सर्कल है और उसमें हमारी एक फ्रेंड है सोनिया राव, और मुझे लगता है कि अगर हम सोनिया का जिक्र यहाँ ना करते तो आज
अच्छा, हाँ हाँ,
बिल्कुल सही बात है, इनकम्प्लीट होता,
इनकम्प्लीट लगता कि हम दोनों हैं, हमारी एक दोस्त का जिक्र नहीं है।
अच्छा।
तो जब भी वो पास्ता बनाती है तो फैसल भाई के लिए हमारे ज़रूर जाएगा।
<laughs>
बिल्कुल ऐसा ही है सोनिया, बिल्कुल हाँ बिल्कुल।
तो अब सोनिया को बताएं कि आइंदा वो ड्राई टोमेटो भी ट्राई करें।
सोनिया जो है ये ट्राई करेंगी, रेसिपी भी ट्राई करेंगी और पास्ता के साथ जो है वो प्लीज़ हमारे लिए बनाए, मेरे लिए बनाए, फैसल के लिए बनाए और हमारे घर पे भिजवा दें please. Thank you so much Sonia, we love you and you know that. Chef Naureen की रेसिपी कंप्लीट हो चुकी है नाजरीन, आप लोग देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त नज़ारा है। अगर मेरे कैमरा मैन आपको दिखा दें तो ओ my God, ज़बरदस्त, wow, hats off to you chef Naureen, I am proud of you my friend.
Thank you, thank you.
बहुत ज़बरदस्त, बहुत शानदार। इसी के साथ साथ शेफ नौरीन आपने तो आज भी कमाल कर दिया, जैसे कि हमेशा करती हैं।
खुशबू से तो
<laughs> शेफ नौरीन आप कल क्या बना रही हैं, थोड़ा हमें उसका डिस्कशन थोड़ी सी करते हैं।
कल मैं सोच रही हूँ कि वो सिरलोइन स्टेक होता है, वो मैं बनाऊंगी कल।
ओके,
आपने स्टेक आज
हाँ, आज क्यों नहीं बनाया?
हाँ,
गलत हो गया।
ये गलत है, ये गलत बात है। हम कल भी आ रहे हैं,
हाँ,
अच्छा, वो मैं बनाऊंगी वो जो स्टर फ्राई वेजिटेबल्स होती हैं और उसके साथ जैकेट पोटैटोज, उसके साथ मैं बनाऊंगी।
हम कल भी आ रहे हैं तुम्हारे पास। मैं कल आ रही हूँ जैकेट पोटैटोज खाने के लिए, ठीक है?
ठीक है
मैं आ रही हूँ तुम्हारे पास।
हम वापस कल आ रहे हैं,
हम कुछ नया करके दिखाएंगे आपको।
हाँ, हम नए गाने सुनाएंगे तुम्हें, प्लीज हमें कल फिर से बुला लो।
नए ड्रेसेस भी दिखाएंगे।
नाज़रीन, आप लोग देख सकते हैं शेफ नौरीन की रेसिपी के हो गए हैं हमारी तरह ये लोग भी दीवाने कि चाहते हैं कि कल भी आना चाहते हैं हमारे प्रोग्राम में।
नए ड्रेसेस भी दिखाएंगे।
यार ये इनकी मोहब्बत है और शेफ नौरीन के खाने सच में होते ही ऐसे हैं। क्या हम शेफ नौरीन को इजाज़त तो अभी नहीं दे सकते? दे देंगे, ओके, हम शेफ नौरीन को इजाज़त देते हैं। इंशाअल्लाह कल शेफ नौरीन आपसे मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ।
इंशाल्लाह।
जब तक के लिए आपको ईद बहुत बहुत मुबारक।
आपको भी सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक।
We love you chef Naureen.
I love you too.
Allah हाफिज।
Allah हाफिज।
जी नाजरीन, तो आप लोगों ने मुलाहिज़ा फरमाई कलेजी की रेसिपी। मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। अपने घर में ट्राई करें, अपने बच्चों को खिलाएं। अगर वो नहीं खाते तो ज़बरदस्ती खिलाएं, उनके मुंह में डालें इसके निवाले, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त रेसिपी होती है। कलेजी फुल ऑफ न्यूट्रिशन है, बहुत अच्छी होती है। आप लोग अपने बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, सबको खिलाएं, क्योंकि हस्बैंड का जो दिल का रास्ता है वो पेट से ही होता हुआ जाता है। इसी के साथ साथ जनाब ब्रेक का टाइम आ गया है। जनाब देखते देखते ब्रेकें यूं ही आई जा रही हैं, जाए जा रही हैं, तो कहीं जाएगा मत, देखते रहिए हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन ईद कुर्बा। आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक। और let's take a break. जी नाजरीन, welcome back to the special transmission of our channel Metro One News ने ये खूबसूरत फ़िज़ा सजाई है आज आप लोगों के लिए। ईद कुर्बा का पहला दिन है और हम लोग जो है आपकी खिदमत में पेश पेश हैं और हमारा प्रोग्राम बहुत ज़बरदस्त तरीके से रवा दवा है। म्यूज़िक भी है, गाने भी हैं, अपने दोस्तों के साथ फुल टाइम गप्पे लग रहे हैं। मैं चाहूँगी शाजिया जी ने जैसे कि एक बहुत खूबसूरत गाना हम लोगों को सुनाया, एक और की फरमाइश उनसे करूँगी। जब इतनी खूबसूरत आवाज़ है तो हम सब सुनना चाहेंगे। Shazia ji, over to you.
हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर, हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर, तुमने वादा किया था साथ दोगे जिंदगी भर, छोड़ कर तुम न जाओगे।
हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर तुमने वादा किया था, साथ दोगे जिंदगी भर, छोड़ कर तुम न जाओगे। हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर। आज भी याद है मुझको उस हसी शाम का मंज़र, दिल जहाँ मैंने हारा था, मैंने तुमको पुकारा था, प्यार से अजनबी कहकर। हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर तुमने वादा किया था, साथ दोगे जिंदगी भर, छोड़ कर तुम न जाओगे। हाँ इसी मोड़ पर, इस जगह बैठ कर। मेरी दीवानगी मुझको फिर इसी मोड़ पर लाई, ढूंढती फिर रही हूँ मैं अपनी वीरान तन्हाई, रह गई आरज़ू।
शाजिया जी, इतना मुश्किल गाना और ये आप यूं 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 करके निकल गई बड़े मजे से, कैसे कर लेती हैं? माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज है आप।
माशाअल्लाह बहुत अच्छी आवाज़ है।
वो बस कहते हैं ना कि अल्लाह ताला टैलेंट दे देता है, तो ये सब टैलेंट, कुकिंग हो गया, एक्टिंग हो गया, सिंगिंग हो गया, ये सब।
बिल्कुल
मैं आपको एक बात बताऊं, शायद मैंने आपको पहले भी इसी ही प्रोग्राम में मैंने कहा था कि आर्टिस्ट जो होता है वो बिल्टन होता है, आर्टिस्ट जो होता है बॉर्न आर्टिस्ट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल
अगर ये कीबोर्ड बजा रहे हैं, ये इनके अंदर कुदरती तौर पे होगा।
बिल्कुल
वो अगर मैं सीखना चाहूँ, मैं इतना अच्छा नहीं सीख सकूंगी जितना ये बजा रहे हैं, जितना वो अच्छा सिंगिंग कर रहे हैं, जितना आप होस्टिंग कर रहे हैं, ये सब ना बॉर्न टैलेंट होता है, ये अंदर से ही निकलता है।
सही बात है, अंदर से ही निकलता है। इसी के साथ साथ नदीम भाई, वही जो हम खेल रहे थे गेम, उसकी तरफ बढ़ते हैं। एक अच्छी सी आसान सी धुन तो हम लोग सब पहचान, उर्दू
उर्दू उर्दू उर्दू प्लीज उर्दू।
हाँ भैया, अब हमें ना फंसाएगा और
वाला, ठीक है जी, ओवर टू you.
हाँ
कहीं जबानों में हम फंस जाते हैं।
बिल्कुल ओवर टू you Nadeem भाई।
शुरुआत इन्होंने उसी की।
भाई ये तो मुश्किल है, मैं नहीं पहचान पाई तो उसका मतलब है मुश्किल।
नहीं, मुझे भी नहीं पहचानी।
नहीं नहीं, ये इसकी शुरुआत तो सही थी, कुछ लग रही थी, लेकिन फिर वो चेंज हो गया।
हाँ नहीं, इसको हम स्किप करते हैं, दूसरी तरफ बढ़ते हैं।
ये बहुत ना हमारे साथ ट्रिकी गेम खेल रहे हैं ये।
हाँ दूसरी तरफ, दूसरा दूसरा दूसरा।
हाँ
ये चाह रहे हैं हमारी बेइज्जती खराब हो,
हाँ, कि हम पहचान ना पाए।
हाँ नहीं नदीम भाई, एक और, एक और।
यही चाह रहे हैं लोग हमारा मजाक उड़ाए हैं।
हाँ, हम नहीं पहचान पा रहे।
पकड़ो, कह रहे हैं लाला लाला वाली बातें कर रहे हैं ये दोनों।
गुलाबी आके वो भी नहीं गैस कर सके, देखें
ये बड़ा मुश्किल, बड़ा ट्रिकी गाना था भाई ये भी।
भाई आप लोगों की आपस की केमिस्ट्री नहीं है, हमें क्या आप बता रहे हैं हम।
क्या।
और अच्छा मुझे सुन के यही हो रहा है कि जो गाना मैं नहीं गैस कर सकती ना, इसका मतलब है कि वो हार्ड है।
नहीं, हमारे जो कीबोर्ड वाले भाई जो है ना, ये हमारे साथ ट्रिकी गेम खेल रहे हैं।
हाँ बिल्कुल,
एग्जैक्टली ऐसा ही है।
नहीं
चाह ही नहीं रहे कि हम किसी गाने को गेस
एक
जी जीते हैं।
करें।
बिल्कुल ऐसा कुछ बजाएं यार नदीम भाई कि मैं तो पहचानूं एटलीस्ट, मुझे भी गाना बहुत जोर से आ रहा है जी, है ना? आप भी नहीं पहचान पाए ना, नदीम भाई नहीं पहचाने जी।
मैं तो ऐसी ही कर रही हूँ। पहचानो आसान गाना है बिल्कुल।
सारे गाने।
Okay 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 okay, मुझे आ गया है ये गाना समझ, और मैं चाहूंगी कि मैं ये गाना गा लूं खुद।
बिल्कुल बिल्कुल, पुरजोर फरमाइश, पुरजोर फरमाइश।
हाँ अब आप गा लें ये आप।
ठीक है, ये जी हदीका कयानी साहिबा का गाना है।
हाँ
मुझे सपनों में सपनों में सपनों में, मुझे सपनों में सपनों में सपनों में, मुझे सपनों में रोज बुलाए, मल मल का करूँ क्या इस चंचल का, दुपट्टा मेरा मल मल का, करूँ क्या इस चंचल का, लहराए मेरे इशारों पे मेरी जुल्फे खोल के, और भी ये बहक जाए जब घटाए झूम के, आहा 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 आहा, वो लहराए मेरे इशारों पे मेरी जुल्फे चूम के, और भी ये बहक जाए जब घटाए झूम के, इससे जितना संभालूं बल खाए, दुपट्टा मेरा मल मल का, करूं क्या इसे चंचल का, दुपट्टा मेरा मल मल का, करूं क्या इसे चंचल का।
दुपट्टा मेरा
Thank you so much.
ये भाई हिडन टैलेंट कहकशां का निकला, ये बहुत अच्छा गाती हो।
Thank you so much, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। एक और हो जाए। अच्छा, मेरे गाने में फीडबैक नहीं आ रहा था भाई। जी जी, आप करें, मेरी अपनी शिकायत है। नहीं भाई, ये भी समझ नहीं आया, नहीं समझ आया बिल्कुल।
मैंने तुम्हारी गागर से कहीं पानी पिया था?
नहीं नहीं, ये नहीं था।
लट्ठे दी चादर, लट्ठे दी चादर।
चले, अब मैं ये चाहती हूँ, सही है, हमने पहचान लिया नदीम भाई खड़ू। अब मैं चाहती हूँ कि जवेरिया की इतनी खूबसूरत आवाज है
ना यार, ये पंजाबी में ना फंसाओ ना तुम मुझे, मेरा ताल्लुक है कहीं।
ठीक है, अच्छा अच्छा, ठीक है, चलो थोड़ा बहुत जितना भी आपको आता है ना, आप पे भरोसा है। चले आप शुरू करें।
भाई वो शादियों वाला गाना है ना
जी, लट्ठे दी चादर। जी,
चादर,
लट्ठे दी चादर उत्ते सलेटी रंग माया, आओ सामने आओ सामने, फूलों दी रुस के ना रंग माया, मैंने सिर पे लांदी जानी, ऐदा राह तक तक मैं हारी, लट्ठे दी चादर उत्ते सलेटी रंग माया, आओ सामने आओ सामने, फूलों दी रुस के ना रंग माया।
तालियां।
जबरदस्त, जवेरिया ने भी अपनी खूबसूरत आवाज का मुजाहरा किया, जो कि अकेले नहीं थी, वन मैन शो इन्होंने नहीं गाया।
बहुत जबरदस्त। मैं गाऊंगी,
गाएंगी बिल्कुल। एक और की जान, ठीक है,
आसान गाना, बहुत मजा आने वाला गाना है।
ओके, ठीक है,
कौन आप गा रहे हैं?
सब मिलके गाएंगे।
ठीक है। जी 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 जी, ओके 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 जी, बिल्कुल देखा ना था, बस आप म्यूजिक ले
समा।
हम लोग जोश पकड़ते हुए
हाँ, ये चले जाते हैं।
ला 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 ला।
देखा न था कभी हमने ये समा, ऐसा नशा तेरे प्यार ने दिया, सोचा न था खो गए सपनों में हम। दुनिया की रस्मों को तोड़ तोड़ चले, राहें हमें अब जो कहे, राहों की बाहों को जोड़ जोड़ चल, दुनिया हमें अब जो कहे, दुनिया की रस्मों को तोड़ तोड़ चले, राहें हमें अब जो कहे, राहों की बाहों को जोड़ जोड़ चल। देखा न था कभी हमने ये समा, ऐसा नशा तेरे प्यार ने दिया, सोचा न था खो गए सपनों में हम। ला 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 ला।
जबरदस्त जबरदस्त, बहुत ही मजा आ गया। किस पर आ जाए, क्या कह रहे हैं अदील भाई? अच्छा, मुझे आवाज असल में नहीं आ पाती, म्यूजिक जब जब चल रहा होता है तो बिल्कुल आप गाइएगा बिल्कुल। अच्छा, डिस्कशन मैं ये करना चाहूंगी आपसे अनिला खास तौर पे, क्योंकि आपने मेरा ये इतना खूबसूरत आउटफिट डिजाइन किया है, तो ये तो आपको एजाज जाता है कि मैं अब आज आपकी वजह से बहुत प्यारी लग रही हूँ, बहुत हसीन लग रही हूँ। अगर आप लोगों को भी ऐसा लगता है तो यूट्यूब पर जब आप लोग देखेंगे तो कॉमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपको हमारे लाइव ट्रांसमिशन कैसी लग रही है। अच्छा, मैं आपसे जानना चाहती हूँ अनिला, किस तरह के ड्रेसेस जो हैं वो आप ट्राई कर मतलब बनाती हैं, लोगों के मेक टू ऑर्डर होते हैं, क्या चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करती हैं?
मैं ज़्यादातर मेक टू ऑर्डर बनाती हूँ और अपने डिज़ाइंस बनाती हूँ ताकि लोग मेरे डिज़ाइंस पसंद करें और ताकि मैं अपने क्रिएटिव काम करती हूँ।
बिल्कुल, क्रिएटिविटी तो इतनी है कि जो ये खुद ड्रेस पहनी वो भी इतना खूबसूरत और हसीन है, और जो मैंने पहना हुआ है उसकी तो बात ही निराली है। मैं तो फैन हो गई इनकी। अनिला ने बहुत ज़बरदस्त ड्रेस बनाया। अगर ये आज मेरे लिए ड्रेस डिज़ाइन ना करती तो मैं आपको इतनी हसीन और जमील नहीं दिखाई दे रही होती। नाजरीन, ये दिल से मैं कहती हूँ। और अनिला आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल से अनिला को कहीं जाना है तो ब्रेक से जब हम वापस आएंगे, जब हम ब्रेक लेंगे तो उसके बाद हमारे साथ अनिला मौजूद नहीं होंगी। देखिए, पहली ईद का दिन है, सबका अपना अपना दिन होता है। बिल्कुल, आप क्या कहना चाहेंगे?
Thank you viewers, और मैं चाहूँगी कि आप लोग सब मेरे स्टूडियो पे विज़िट करें और मुझे
फीडबैक दीजिए,
फीडबैक दें।
फीडबैक दीजिए और मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे लाइक कीजिए।
हाँ,
और आज मैं ख़ास तौर पे कहकशां का, जवेरिया का और शाजिया जी का और जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया, सबका खुसूसी thanks करूँगी।
शाजिया जी का
और आप सब व्यूअर्स का भी ईद मुबारक और हैप्पी ईद।
बिल्कुल, ईद कुर्बा आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो।
ईद कुर्बान सबको बहुत मुबारक।
आपका कैमरा वो था।
बिल्कुल, ये अनीला की तरफ से ब्यूटीफुल मैसेज था आप लोगों के लिए, क्योंकि जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अनीला हमारे साथ मौजूद नहीं होंगी।
क्या भाई से सीखूंगी मैं।
ईद का दिन है, आप लोग रौनकों से भरपूर इंजॉय कर रहे होंगे। ये महफिल आप लोगों के लिए सजाई है हमने। क्या हम ब्रेक पर जा रहे हैं अदिल भाई? जी, इसी के साथ साथ जब ब्रेक अदिल भाई आते हैं तो मैं समझ जाती हूँ कि ब्रेक भी आ गया, इनके साथ साथ चलते फिरते। तो नाजरीन ब्रेक पर जाते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो मजीद गुफ्तगू करेंगे। अनीला का हम thank you कहते हैं, अनीला हमारे शो में आई, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
ईद मुबारक टू you Anila, बहुत बहुत।
Eid Mubarak to all.
अभी नहीं आपने जाना है, ब्रेक के बाद जाना है। इसी के साथ साथ नाजरीन let's take a break. जी नाजरीन, welcome back to the show. आप लोग देख रहे हैं ईद कुर्बा की स्पेशल ट्रांसमिशन जो आप लोगों के सजाई गई है Metro1 News की जानिब से। मुझे उम्मीद है आप लोग हमारे साथ मिलकर हमारे संग बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। ईद का पहला दिन हमारे साथ मौजूद है शाजिया गौहर साहिबा और जवेरिया नैयर साहिबा। अनीला को जाना था, उनकी कुछ कमिटमेंट्स थी। ईद होती है तो देखें ना, कुर्बानी होती है, बहुत से होते हैं, कुछ रिश्तेदार बाहर गेट पर खड़े होते हैं, तो मुझे लगता है उनके भी शायद किसी रिश्तेदार की कॉल आई होगी कि हम आपके यहाँ गोश्त लेके खड़े हैं, आप कहाँ हैं? तो उन्होंने बोला चले मैं शो में हूँ, अभी थोड़ी देर बाद आती हूँ। तब तक तो वो पहुंच गई होंगी उड़ती उड़ाती। और हम बढ़ते हैं डिस्कशन की जानिब के ईद के दिन के बारे में हमने डिस्कशन कर ली कि कैसा गुजरता है शाजिया जी का और जवेरिया का, मगर अब मैं ये जानना चाहूंगी कि आप लोग दूसरी ईद के आपके क्या प्लान्स हैं, तीसरी ईद के क्या प्लान्स हैं, और जानवर जब आपने बचपन का कोई ऐसा किस्सा, कोई ऐसा वाकया जब आप लोग अपने जानवर की जब कुर्बानी हो रही हो तो आप लोग रोए हों या आपने एंजॉय किया हो, कोई बचपन के किस्से हो जाए।
नहीं वाकई, क्योंकि छोटे जानवर आते थे, बकरे आते थे, उनका तैयार करना और उनको वो जो होती ना, वो मुझे अच्छी तरह से याद है, वो पन्नियाँ टाइप का उनको सजाते थे कि उनको खास तौर पे कि जी हमने अपने जानवर को सजाना है, लेकर जाना है।
हाँ।
और मैं लड़की थी लेकिन बिंदास थी बिल्कुल, उनको पकड़ के और उनको घुमाना, पूरी गली में घुमाना, और वो मुझे अच्छी तरह से याद है, ये ज़रूर मैं करती थी।
एग्जैक्टली।
उसके बाद बकरे के साथ इंजॉय ज़रूर करती थी।
अच्छा, हाँ, हर इवेंट आपके देखें ना, हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ कितनी ज़्यादा जो है वो कम रह गई हैं। हमें चाहिए कि हम हर इवेंट अपना खुशनुबी के साथ, खुश इखलाकी के साथ और खुशी के साथ एंजॉय करें। जवेरिया, आपके बचपन के तो बेशुमार किस्से होंगे, मुझे पता है, कोई एक आध आप हमसे अगर शेयर करना चाहें तो।
हाँ, एक आध मैं अपना तो शेयर नहीं करूँगी क्योंकि मुझे तो मैं शुरू से देखती हूँ, हाँ यार कुर्बानी हो रही है, माइंड सेट है कि ये तो कुर्बानी होनी है उसका। लेकिन मैं अपनी एक बहन है मेरी बड़ी, जिनका किस्सा बड़ा घर में मशहूर है कि जब सबसे पहले हमारे घर में जब कुर्बानी हुई थी तो वो उसकी हुई थी, वो मेंढा होता है ना, जो भेड़ होती है उसकी, तो वो उन्होंने बचपन से पाला वाला और उसके बाद फिर कुर्बानी उसकी जब की तो हमारी बहन छोटी सी थी, कोई 7-8 साल की थी, तो उनको बड़ा लगाव हो गया था उससे और उसको खिलाना पिलाना, वो भी बड़ा अटैच हो जाता है।
हाँ जी,
उसका नाम इन लोगों ने प्यार से घर में रखा था मुन्ना।
अच्छा।
अब वो जब ज़िबा हुआ मुन्ना जिस दिन, तो भाई हमारी बहन साहिबा तो रो रो के हशर बुरा उनका, अम्मी अब हमारा क्या होगा, हमारा मुन्ना चला गया, हमारा क्या होगा।
अच्छा।
तो वो वाला किस्सा मैं जब भी सुनती हूँ तो मैं कहती हूँ वाकई वो थी कुर्बानी,
नहीं, एक्चुअली पेट्स मेरे
बिल्कुल।
ये होती है कुर्बानी।
पास भी हैं और जब कुर्बानी का असल यही है कि आप अपनी सबसे प्यारी चीज़, उसमें वो आपका पेट भी हो ना, वो भी आपको, वो कहते हैं ना, जानवर से भी एक लगाव हो जाता है, प्यार हो जाता है।
हाँ बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है,
और ये है कि कहा गया अफजल यही है कि जिस जानवर की आप कुर्बानी करें उसको आप पालें, आप उससे अटैच हों, फिर आप उसको कुर्बानी के लिए दें, तो वो होती है असल कुर्बानी।
बहुत सवाब है उसका।
ये कुर्बानी तो क्या होती है कि जी आप रात को खरीदें और सुबह का एक दिन पहले रेट गिन के कर रहे होते हैं।
एक दिन पहले, और रेट गिरने का वेट कर रहे होते हैं आजकल तो लोग। मैंने मंडी में ही चीजें सुनी है कि <laughs> लोग
ये चीज़
अच्छा
रेट गिरने का वेट कर रहे हैं।
रेट गिरने का, बहुत से लोग तो क्या होते हैं, ईद के दूसरे दिन बाय करने जाते
हाँ
जी।
हैं कुर्बानी का जानवर के उस दिन रेट गिरे हुए होंगे, तीसरे दिन भी खरीद के उसी वक्त ही कुर्बान कर देते हैं।
अच्छा, कभी कभी जब मंडी का जिक्र आया तो मैं चाहूंगी जानना, आप लोग कभी मंडी गए हैं जानवर खरीदने?
नहीं, मैं नहीं गई, मैं नहीं गई।
बिल्कुल, मैं पहली दफ़ा अभी 2 दिन पहले गई थी, और वो भी अपने बच्चों की वजह से,
अच्छा।
अच्छा अच्छा।
अपनी बड़ी बहन के साथ। हाँ बिल्कुल, तो उनके साथ गई थी मैं। उन्होंने कहा अरे तुम आज तक नहीं गई? मैंने कहा मैं आज तक गई नहीं, मुझे वो बड़ी घिन आ रही होती है वो गोबर और ये सारी चीज़ें।
हाँ।
कह रही नहीं चलो बच्चों को लेकर चलते हैं, तो हम उनके साथ गए और बड़ा मज़ा आया। लेकिन वहाँ जाके सारा मज़ा मेरी बेटी ने किरकिरा किया, इधर मुड़े उधर मुड़े, हर तरफ गाय, और उसका वो रोना वो वावेला, शायद तुमने स्टेटस पर देखा भी हो, तो वो तमाशा हो गया था एक।
हाँ। <laughs>
तो मैंने पहली दफ़ा देखा, लेकिन बहुत मज़ा आया। बहुत खूबसूरत मंडी है हमारी ये वाली।
अच्छा
बल्कि वहाँ पे फैसल कुरैशी जो हैं उनकी भी वो था वहाँ पे जो, हाँ, तो उनके भी जानवर बड़े अच्छे अच्छे थे।
अच्छा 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 अच्छा, वेरी गुड।
तो पहली दफ़ा देखे मैंने।
अच्छा, मैं कभी जिंदगी में नहीं गई मवेशी मंडी, मैं कभी नहीं गई।
चलो अगली दफ़ा मैं तुम्हें लेके जाऊंगी, बल्कि अभी भी अब तो नहीं है चांस।
हाँ।
अच्छा, वही मैं आपको बता रही हूँ ना कि मैं तो ये कि शुरू से ही मैं इस मामले में बड़ी सुस्त हूँ कि
<laughs>
हम्म।
जी वो कसाईयों के पीछे भागूं, कटवाऊं, फिर पैक करूं, फिर सबको बांटूं। मैं इससे बेहतर है कि मैं जो मुस्तहक हैं उनके पास फ़ौरन मेरा पहुंच जाता है।
सही बात है,
इस वजह से मुझे अभी इस कम से कम लास्ट 15 ईयर्स से तो मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं है इस चीज़ का।
सही बात है।
मैं लास्ट 15 ईयर्स से ये कर रही हूँ।
अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, बहुत दफ़ा ये भी देखा गया है जब बकरीद होती है तो घर में कोई एक बंदा ऐसा होता है जिससे जो है ना वो बोटियां कटवाई जाती हैं कि आओ बैठो तुम ये गोश्त को जो है ना इसको हिसाब किताब से करो कि आप, वो एक होता है सीन, तो आपके घर में होता है ऐसा?
वो ये अभी नहीं था, बचपन में बड़े हमारे ऊपर ज्यादतियां हुई हैं।
हाँ। अच्छा।
<laughs> शादी के बाद थोड़ी सी ना वो हो गई थी,
हाँ।
अच्छा, मतलब शादी के बाद मुसीबतें आती हैं ये वाली, खुशकिस्मत रही आप
खुलासी हो गई थी। नहीं नहीं नहीं, मेरी मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैं जितने भी मुझे होने थे ना टॉर्चर्स होने थे वो सब मेरे मैके में हुए हैं।
शादी से पहले टॉर्चर सेल में रह रही थी मेरी बहन।
शादी शादी के बाद तो मैं <laughs> शादी के बाद मैं खुश हूँ, रहा कोई काम करने की जरूरत नहीं, बैठी रहो चुप करके।
अच्छा, एक और चीज़ होती है, गोश्त बांटने का जो मरहला होता है वो बच्चों का मोस्ट फेवरेट होता है।
<laughs>
जब मैं अपने बचपन का जिक्र करूँ तो मुझे मेरी दादी जो है ना वो एक बास्केट दे दिया करती थी और कुछ हमारे जो रिश्तेदार थे उनका बता देती थी इसके घर जाना उसके घर जाना, और जो आपके रिश्तेदार बकरीद पे भी आपको ईदी दे देते हैं ओ हो, वो मेरे मोस्ट फेवरेट रिश्तेदार हुआ करते थे, क्योंकि मैं जो उनको गोश्त की थैली देती थी वो आगे से बोलते थे बेटा मीठी ईद पर तो तुम आई नहीं थी, ये लो ये लो, ये तुम ईदी रख लो। और वो मुझे आज तक याद है। ये जो बचपन के किस्से होते हैं, क्योंकि कहते हैं ना मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन, आज बैठे बिठाए याद आ गए, तो हमें बिल्कुल याद आ गए अपने बचपन के दिन। आपका कोई किस्सा गोश्त बांटने से रिलेटेड?
गोश्त बांटने से रिलेटेड, हाँ ये है कि गोश्त बांटने तो ये हमारे बड़े जाते थे, लेकिन ये था वो वही बात बुलाऊंगी, बोटियां काटना और पैकिंग करना वो मेरा होता था। <laughs>
अच्छा, आपके साथ बचपन में ही ये जुल्म कर दिया?
ये जुल्म और सितम हो चुके हैं मेरे साथ ना।
अल्लाह अकबर।
और जब जाने का टाइम हुआ तो भाई मुझे भी साथ लेकर चलो, नहीं तुम क्या करोगी, इतनी दूर फिरना है और ये करना है वो करना है, तुम घर में बैठ के तैयार वैयार हो, मेकअप करो और कपड़े पहनो, साफ सुथरे कपड़े पहनो, अब हम जा रहे हैं।
हाँ
मैंने कहा अच्छा ये अच्छी बात है कि बोटियां कटवा ली, मुझसे पैकिंग करवा ली, और जो इंजॉयमेंट वाला टाइम है कि जब घूमना है वो आप लोग खुद जा रहे हो।
हाँ
तो नहीं, मैं बड़ी दुखी गुजरती है मेरी ईद बहुत ज़्यादा।
भाई, ये बचपन में जो है वो जुल्म सितम शाजिया जी पे।
कोई अच्छी मेरे पास कोई भी याद नहीं है, अच्छी याद नहीं है।
याद नहीं। अरे रवि जी, आपका कोई किस्सा?
कल बारिश नहीं हुई, यानी कि ईद के सेकंड डे बारिश नहीं हुई तो मेरा बारबेक्यू पक्का है, और अगर बारिश हो गई तो बस फिर क्या कर सकते हैं।
फिर तो कच्चा पक्का है, फिर कोई कच्चा।
<laughs> कच्चा पक्का है
अच्छा, इस ईद में जो है ना वो लोग लहसुन अदरक का बड़ा सजार भर के रख लेते हैं,
आय हाय,
बिल्कुल।
कच्चा पपीता जो है उसको ग्राइंड करके रख लेते हैं, है ना, इज्जत मिलती है कच्चे पपीते को।
बहुत जरूरी है, इज्जत मिलती है कच्चे पपीते को, वरना कोई पूछता भी नहीं है आम दिनों में बेचारे को।
लेकिन भाई जैसे जबरदस्त होता है उसको मैंने देखा है कचरी पाउडर भी वो काम कर देता है, लेकिन जो कच्चे पपीते की बात है ना वो जबरदस्त होती
नहीं करता, बहुत जबरदस्त।
बीफ के ऊपर कम करता है, लेकिन चिकन के ऊपर वो और मटन पे कर
है।
हाँ वो जो
जाता है, <laughs> कर
चिकन को तो
होता है बिल्कुल
जाता है।
यार शाजिया जी इतना पकाने की जरूरत ही ऐसा सच नहीं पड़ती, वो तो भाप में भी हो जाती है
हाँ
हो जाती है, लेकिन आप मलाई बोटी बनाते हैं तो उसके लिए
मेन। अच्छा एक और
नहीं, मलाई बोटी बनाते हैं ना तो उसके लिए कच्चे पपीते की या ये जो मीट टेंडराइजर की जरूरत पड़ती है,
आपको जरूरत होती है। हाँ तो वो कचरी पाउडर आपको हाँ।
ठीक है। अच्छा, गोश्त गलाने का भी एक अमल बहुत ज़्यादा हमारी ख़वातीन इसमें मशगूल होती हैं कि सुबह से जो है जो कुकर में बनाती हैं वो तो इजीली बन जाता है 10-15 मिनट में, जो मतलब बड़े बड़े पतीलों में बनाती हैं उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो आपके लिए आपकी बहन एक और हैक लेके आई है जो कि मैं आप लोगों के साथ बताऊंगी। आप लोगों ने करना है स्टील का चमचा, जब गोश्त बॉयल हो रहा हो ना तो आप उसके अंदर स्टील का चमचा रख दें और उसको अच्छी तरीके से बॉयल होने दें। विद इन आधे घंटे से भी कम टाइम में जो है वो आपका गोश्त बॉयल हो जाएगा। और फिर आप अपनी बहन को दुआओं में प्लीज़ ज़रूर याद रखिए।
और इस जगह एक और दोबारा से फिर आ गया मीठा सोडा बेचारा। आप थोड़ा सा चुटकी भर आधा चाय का चम्मच मीठा सोडा ऐड कर दें, गोश्त अगर ढीठ से ढीठ गोश्त भी होगा वो गल जाएगा।
ठीक है,
गल जाएगा।
गल जाएगा, वेरी गुड।
वेरी नाइस। ये फिर मीठा सोडा काम आ गया, देखें आप कितने
मीठा
मीठा सोडा काम आ
कारआमद चीज है।
सोडा बहुत काम है,
गया। और जब बात हो रही है मीठी मीठी, तो हम मीठी आवाज दानिश भाई की सुनना चाहेंगे। एक जबरदस्त गाना उनकी आवाज में आप लोगों को सुनाते हैं।
लेकिन वो मेरा वाला गाना गाएंगे ताकि हम मिल के गा सकें।
बिल्कुल, कौन सा वाला
अब
मैं
गाना है आपका?
गाएंगे पश्तो,
बहुत देर से चाह रही हूँ, एक एनर्जेटिक सॉन्ग है, बस सब गाएंगे तो अब आप पकड़ लीजिएगा, हम सब गाएंगे।
कौन सा गाना है? कौन सा? चलें दानिश भाई, ओवर टू यू.
पश्तो गाना गाते हैं।
नहीं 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 नहीं, नहीं।
हो गया जी, let's go.
Mic लें आप भी मेरे साथ गाएं।
मेरे ख्यालों पर छाई है एक सूरत मतवाली सी, नाजुक सी शर्मीली सी, मासूम सी भोली भाली सी, रहती है वो दूर कहीं, अता पता मालूम नहीं। Coco Corina, Coco Corina, Coco Corina, Coco Corina.
हो सकता है कल फिर मुझको वक्त वहाँ ले जाए, मैं शर्माऊं देख के उसको वो मुझसे घबराए। हो सकता है कल फिर मुझको वक्त वहाँ ले जाए, मैं घबराऊं देख के उसको वो मुझसे शर्माए। मैं कह दूंगा दिल पर मैंने शायद देखा है तुमको कहीं।
मेरे ख्यालों पर छाई है एक सूरत मतवाली सी, नाजुक सी शर्मीली सी, मासूम सी भोली भाली सी, रहती है वो दूर कहीं, अता पता मालूम नहीं। Coco Corina, Coco Corina, Coco Corina, Coco Corina.
मुझे याद नहीं, अब आप गाइएगा।
इसी शेर को दोबारा गा दें, इसी शेर को दोबारा गा दें जो गाया।
हो सकता है कल फिर मुझको वक्त वहाँ ले जाए, मैं घबराऊं देख के उसको वो मुझसे शर्माए। हो सकता है कल फिर मुझको वक्त वहाँ ले जाए, मैं घबराऊं देख के उसको वो मुझसे शर्माए। मैं कह दूंगा दिल पर मैंने शायद देखा है तुमको कहीं।
दानिश भाई जबरदस्त, बहुत ही जबरदस्त गाना आपने गाया जवेरिया की फरमाइश पर। जवेरिया ने कहा कि एक मेरी भी फरमाइश हो जाए, जिसमें जवेरिया ने उनके साए में गाना गाया। अपनी आवाज़, खूबसूरत आवाज़ आप लोगों तक नहीं पहुंचाई। आप लोगों का गाना पसंद आया तो पूरा क्रेडिट जो है वो दानिश भाई को जाता है।
बिल्कुल, मुझे नहीं जाता, बिल्कुल नहीं जाता, क्योंकि मेरा काम गाना।
बिल्कुल नहीं जाता, क्योंकि मैं ये सोच रही थी कि एक एक मिसरा तो खुद से गा ले, लेकिन नहीं, ये क्या बात है, इनके साए में गाना गा के तुम्हें क्या मिलेगा।
मैं सीखूंगी, मैं सीखना चाहती हूँ, आप ये देखें।
सीखना चाहती हूँ, सीखने का ये अमल तो जिंदगी में हमेशा जारी और सारी रहना चाहिए।
बिल्कुल।
अब बढ़ते हैं हम लोग, ईद की इतनी सारी बातें हो गई। ईद पे जब हम खवातीन के जो ड्रेसेस होते हैं उसका एक बड़ा ही कोई कमाल काम होता है। हमारे जेंट्स हजरात चल जाते हैं, तब जाते हैं, भुन जाते हैं हमारे शौहर कि आप अच्छा नहीं भुनते।
जी नहीं, आजकल नहीं भुनते, आजकल कितनी उनकी भी वैरायटी आ गई, हम ही जल रहे होते हैं कि ये क्या है, ये क्या है,
अच्छा, सबसे ज्यादा चांद रात पे जो आप जेंट्स के जो ना सैलून देखा करें, ओ
ओ क्या क्या मुंह पे लगा के बैठे होते हैं भाई,
वो तो मतलब, और जो कर रहा होता है ना मसाज, वो इतनी रगड़ रगड़ के उनकी स्किन खराब कर देता है। वो ये समझते हैं कि जितना रगड़ेगा ना वो उतना खूबसूरत हो जाएंगे।
वो उतना अच्छा
और उस वक्त तो वो रेड हो जाते हैं, वो समझते हैं ओ my God मेरे तो पिंक पिंक गाल हो गए।
घर आके शशके करा रहे होते बेगम को।
घर पे आके जब अगला दिन गुजरता है ना तो फिर उनकी स्किन टैन हो जाती है।
टैन हो जाता।
ये जी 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 डेड हो जाती है।
काली बोलो, काली डैड हो रही होती है। <laughs>
देखिए ऐसे अल्फाज जो है ना हम एकदम से नहीं बोल सकते। जो बेचारों के हुआ उनका उनके दिल पे तीर की तरह चुभेगा ये।
जले
नहीं, और जब वो इतना रब करते हैं, स्क्रब लगवाते हैं, उसके बाद जलन कितनी होती होगी दूसरे दिन उनको।
तो हमारे भाइयों को हमें यहाँ बताना चाहिए, उनको एजुकेट करना चाहिए, जो जोर जोर से रगड़े लगवा के आते हैं ना, वो ना लगवाएं।
बिल्कुल।
ना लगवाएं,
उनको कहें प्लीज ये वाली जो फिंगर्स होती हैं उसे हल्के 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 ऐसे करें।
क्योंकि वो जो फेस की मसाज भी ऐसे कर रहे होते हैं, वो जैसे वो सर की मसाज कर रहे, <laughs> मुझे तालियां बज रही होती है, वो उनके मुंह पे भी तालियां बज रही होती है।
और बाकायदा मैं कहीं अगर किसी की सैलून से बराबर से गुजर जाऊं, जेंट्स सैलून के, मैं झांकती हुई जाती हूँ, तो मेरे हस्बैंड मुझे बोलते हैं कि कहकशां प्लीज कुछ इंसान बनो, कोई मतलब कुछ इंसान के अंदर मैनर्स होते हैं।
तौबा।
मैं कहती हूँ नहीं, मैं इसलिए नहीं देख रही कि मैं झांक रही हूँ जो कि गलत काम है, मैं इसलिए देख रही हूँ कि ये लोग क्या कर रहे हैं। मतलब यार ख़वातीन के आप सैलून देखें कैसे मुलायम मुलायम हाथों से हमारी जो दोस्त हैं वो हमारा फेस का मसाज कर रही होती है।
हाँ, मसाज कर रहे होते हैं।
इस चीज़ की अवेयरनेस की कहीं ना कहीं कमी है। जेंट्स हजरात ये समझते हैं हमारी स्किन थोड़ी सी हार्ड है तो उस पर हार्ड हाथ से ही जो है वो मसाज होगी तो दिखेगा।
हाँ सर, मसाज का ऐसा कोई भी गलत फहमी है आप लोगों की।
ये गलत फहमी है, ये सुधारने की ज़रूरत है।
ये गलत फहमी
हाँ।
लेकिन ईद पर जो हमारे जेंट्स हजरात, हमारे बच्चे, क्योंकि उनकी ज़्यादा ईद जो है वो जो लोग इंजॉय करते हैं, बाहर जाते हैं, कसाईयों के रेट मैनेज करना, उनसे भेदभाव करना, उनसे ये बोलना कि भाई इतने ले लो इतने ले लो, ये सब उनका डिपार्टमेंट होता है। बहनों का तो डिपार्टमेंट होता है, आराम से बात सुनती हैं, अच्छा भाई क्या पकेगा, ये पकेगा बेगम, ये पका लो। अच्छा ख़वातीन जो है खाना पका पका के ना फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि हैट्स ऑफ हमारे घर की ख़वातीन के लिए जो कि मुस्कुराहट रखते हुए चेहरे पर इतना ज़बरदस्त दस्तरखान सजाती हैं, चाहे वो कबाब हो, शीर खोरमा हो, कोरमा हो, वाइट कढ़ाई हो, मटन कुन्ना हो, पाए हो। पाए मेरे दिमाग में पाए जो आए हैं उससे मैं सवाल ये पूछना चाहूंगी कि पाए किसको पसंद है?
मुझे, मैंने बताया ना तुम्हें, मुझे
आपको?
I'm not a meat lover.
सब खाना पसंद है, दाल वाल ये वो हर चीजें पसंद है, मुझे खाना ही बहुत पसंद है,
मतलब पूरा अगर मैं गाय का, जी जी जी, वो आपकी सेहत देखकर हमें अंदाजा हो रहा है।
हर चीज। मुझे चटनी, हरी वाली चटनी के साथ पराठा बहुत पसंद है।
I'm so choosy.
अच्छा, आप चूज करके खाती हैं, ठीक है।
Choosy हूँ मैं खाने पे चूजी चूजी हूँ।
मतलब पाए आपको नहीं पसंद, कलेजी आपको नहीं पसंद?
नहीं, खा लेती हूँ, लेकिन ये ऐसा कोई वो
हाँ।
पकाती नहीं हूँ, पकाती नहीं
खास पकाती बहुत ज़्यादा अच्छा हूँ मैं, पकाती ज़्यादा अच्छा हूँ।
ओ वाओ,
हाँ, निहारी, पाए और हलीम, ये तीनों चीज़ें मैं बहुत अच्छी बनाती हूँ।
तो फिर
वेरी गुड। बस पक्की तो हो चुकी है हमारे,
खाती नहीं हूँ, खाती नहीं है।
खाती नहीं हूँ। ये है, मुझे कुकिंग का शौक है, लेकिन मुझे इतना वो नहीं है कि जी मैं ये भी खाऊं ये भी खाऊं।
और इतने अच्छे अच्छे खाने पकाते हुए मेंटेन रखना अपने आप को, ये बड़ी बात है।
कहकशां, फिर आप ये वाले खाने खाने कहाँ जाती हैं, अम्मी के पास या भाभियों के पास?
जी बिल्कुल, क्योंकि मैं इंतहाई तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि मुझे ऐसे खाने बहुत ट्रिकी लगते हैं, बहुत हार्ड लगते हैं, तो मैं अपनी अम्मी
<laughs>
और सबसे इजी होते हैं, पता है, ये खाने इजी होते हैं, रियली इजी होते हैं।
से ही रुजू करती हूँ। हाँ, मेरी भाभी बहुत अच्छे खाने बनाती है।
देखने में लगता है ओए पाए, कुछ नहीं भाई, सिर्फ उनको दम पे रख दो, खुद ही पक जाते हैं,
खुद ही पकते हैं,
अच्छा,
खुद ही पकते हैं, वो कुछ नहीं करना होता,
मैं
निहारी खुद ही पकती है, एक आटा ही घोल के डालना होता है और क्या करना है।
निहारी उन्होंने डालना होता, कुछ नहीं होता, दम पे रख दो खुद ही पक जाएगा।
ये हमारी सुपर वुमेन जो है, हमें देखें कितना ज़बरदस्त तरीका बता रही है कि कुछ नहीं करना होता, लेकिन जब आप किचन में जाएंगे तो फिर मुझ जैसी को बहुत कुछ करना पड़ता है। मुझे लगता है कि ये तो एक मतलब एक पहाड़ है, इसको मैं किस तरह से जो है चेस करूंगी, मेरे लिए बड़ा मुश्किल टफ मरहला है। मैं वैसे बिरयानी वगैरह ये सब चीज़ें अच्छी बना लेती हूँ, ऐसी बात नहीं है कि मैं इंतहाई तौर पर खाने नहीं बनाती। कभी कभी जब मेरे हस्बैंड मुझसे गुजारिश करते हैं कि आज ये बना दो, तो
गुजारिश फरमाइश नहीं है, गुजारिश।
गुजारिश, फरमाइश नहीं, गुजारिश।
ओ खुदाया,
वाह बेचारे बेचारे हैं कि उनको फरमाइश नहीं, उनको
वो
वो वाकई बेचारे हैं, वो बेचारे ही हैं इस बारे में।
गुजारिश करनी होती है।
मैं क्योंकि वो बहुत फूडी है, बहुत ज्यादा खाना पसंद है। और मैं
अरे बहन तुम्हारे साथ रह के कोई फूडी नहीं होंगे, वो
हाँ,
नहीं, मैं भी बहुत चटोरी हूँ, ऐसी बात नहीं है।
भूखे होंगे अब वो।
वो बाहर से खाना खा के आ जाते होंगे।
हाँ, उनकी अम्मा भी, मेरी सास बहुत अच्छे खाने बनाती है, मेरी अम्मी बहुत अच्छे खाने बनाती है। तो बस मैं तो यही कहती हूँ जो भी आपके बने ना, आप मेरे घर में ज़रा प्रोवाइड कर दीजिएगा, अम्मी भिजवा दीजिएगा।
तभी तुम अम्मी और सास के करीब रहती हो बेटा, ताकि इधर उधर से आता रहे। हाँ
एग्जैक्टली, ताकि आता रहे और हम खाते रहे और लुत्फ़ अंदोज होते रहे। ईद कुर्बा के हवाले से बात हो रही है हमारी, बारबेक्यू के हवाले से भी हमने बात कर ली। पाए आपने बता दिया आपको नहीं पसंद, तो कोई ऐसी डिश जो स्पेसिफिक मैं बोलूँ कि ईद के हवाले से आपको पसंद है, वो क्या है?
बिरयानी।
बिरयानी,
ओके
बिरयानी और शामी कबाब, ये दो चीज़ें होनी चाहिए।
मुझे ऐसा लग रहा था इनको कबाब पसंद होंगे।
हाँ, मुझे कबाब पसंद है, ख़ास तौर पे ये जो शामी कबाब होते हैं, मैं शामी कबाब फ्रीज़ करके भी रखती हूँ अपने पास कि
ठीक है,
हाँ
कभी मेरा मूड कुछ नहीं होता तो दो निकाले और उनको सेका, तला नहीं, सेका।
हाँ
सेका,
<laughs> सेका उनको, जैसे होता है ना
ठीक है,
बिल्कुल छुआ तेल को।
टिप, हाँ, टिशू के ऊपर आप फ्राई पैन में लगा दें, उससे चिपकेगा नहीं।
अच्छा जी ठीक है, हाँ बिल्कुल आ रहा है।
और देखो मेरे मुंह में पानी आ रहा है। हाँ, क्योंकि भूख भी लग रही है मुझे।
<laughs> ये आपके लिए तो रिफ्रेशमेंट है, आप लोगों ने तो खाया नहीं।
<laughs> यार तुम बातों में हमें खाने ही नहीं दे रही हो।
ये कलेजी आई नहीं है, उड़ गई वो हमने खानी है, वो हम बता रहे हैं।
<laughs> उड़ गई कलेजी।
कलेजी भी है, ये सब आपके लिए है।
हाँ, तो मैं बता रही थी कि कैसे टिश्यू पेपर पे लगा के ना,
हाँ
हाँ
टिश्यू पेपर पे लगा के उसके ऊपर कबाब रख दे तो वो, और थोड़ा दम पे रखे वरना जल जाएगा, थोड़ा सा दम पे रखे वो खुद ब खुद पक जाएगा। आप बगैर बिल्कुल लो फैट किस्म का कबाब खा सकते हैं आप।
बहुत मजे का होता है वो।
अरे वाह
हाँ क्योंकि मैं भी ऐसी चीजें बना रही हूँ।
हाँ
वाह जबरदस्त। तो बस जब भी मैं तो अपनी दोनों दोस्तों से, क्योंकि दोनों ही मेरी दोस्त हैं, मैं ये इन लोगों से भी गुजारिश करूंगी और फरमाइश करूंगी कि जब भी आप लोग इस तरह का कुछ खाना बनाएं तो मेरे घर पे भिजवा दीजिएगा,
बस बस टेंशन not. आते जाते रास्ते में ही घर पड़ता है इनका हमें।
ताकि मैं भी तो आप लोगों के हाथ का खाना टेस्ट करूं। वैसे तो खैर आप लोगों ने दावत दे ही दी है, मैं इनवाइटेड हूँ, हमारे हम लोग जब भी आए वो आके खा सकते हैं घर में।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जवेरिया से भी जानेंगे, आपसे भी जानेंगे ईद कुर्बान के और क्या क्या प्लान है आपके। शाजिया जी आपसे पहले जानना चाहूँगी।
मेरे बस यही है कि मैं, क्योंकि ईद पे मेरी ज़रा ऑफ होता है, छुट्टी होती है, तो यही प्लान है कि मैंने सोना है या फिर अम्मी के घर पे जाके खाना है।
वाह, तो
<laughs>
आप खाती कहाँ हैं अब इतना?
शूट्स कब से स्टार्ट है?
यार फिर भी लेकिन जो भी इंजॉयमेंट होता है, शीर खुरमा बनता है, तो I love sweets, I am sweet tooth person.
हाँ
मीठा, मेरा जो वज़न बढ़ता है वो मीठे से ही बढ़ता है, ज़्यादा
Same here, same here.
हाँ
मीठे से ही बढ़ता है। खाने का इतना प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि मैंने पोर्शन वाइज डिवाइड कर दिया है। वो मैं आपको बता रही थी, अगली दफ़ा मैं बताऊंगी, लेकिन अभी भी बता दिया कि पोर्शन वाइज डिवाइड कर दिया है।
ये बेहतरीन चीज। हाँ
जहाँ मैं 3 वक्त का खाना होता है वो वहाँ आप 7 वक्त का कर दें, 6 वक्त का कर दें, इस तरह से कर दें, 2-2 घंटे बाद आप थोड़ा थोड़ा खाते रहें तो आपका वेट नहीं बढ़ेगा।
चाहे वो आप कुर्बानी के गोश्त में से भी, सालन में भी थोड़ा थोड़ा पोर्शन कंट्रोल कर दें,
नहीं, उसके अंदर फैट कंटेंट बहुत
बहुत ज्यादा है।
बहुत ज्यादा होता है।
ज़्यादा होता है, क्योंकि जो पैसे कमाने के लिए जो हमारे हजरात हैं जो सेल करते हैं, वो उनको इतना बेचारों को खिलाते हैं कि वो ओवरवेट हुए हुए होते हैं। उनके अंदर ये बात आप फिर मैं यही कहूँगी कि आप लोग जाते हैं कि वज़नी हम गाय लें, वज़नी बकरा लें, तो ऐसे अल्लाह ताला ने जितना उसके अंदर गोश्त का एक डाला हुआ है कि इतना ही गोश्त निकलेगा, बाकी वो जो मोटा होता है वो सिर्फ और सिर्फ चर्बी होती है और
हाँ
फैट होता है।
वो फिकता है आपका। उससे बेहतर है आप एक ऐसा एक्टिव बकरा लें जिसके अंदर गोश्त हो, ना कि चर्बी हो।
चर्बी ना हो। अच्छा, बचपन में कभी किसी गाय ने किसी बकरे ने टक्कर मारी?
मुझे दुम मारी थी, आज तक याद है, मैं ट्यूशन से आ रही थी।
अच्छा, <laughs> ये एक ऐसा किस्सा है कि जो हर बच्चे के साथ होता है।
बकरे छेड़ रही थी मैं उसको, उसको यूं यूं तो वो पीछे पीछे भागा, मैं तो रन हो गई वहां से, बच गई, बहुत बच गई, वरना
हाँ, बहुत,
नहीं नहीं, मुझे तो दुम पड़ी थी सही वाली हूँ, और बहुत
कमर वमर टूटती।
और उनकी दिम बहुत हैवी
नहीं नहीं,
जोर की मारी थी।
होती है।
मेरे तो पीछे तो बकरा भागा था क्योंकि मैं छेड़ रही थी उसको।
अरे यार, ये बचपन में मुझे किसी ने खैर मारा नहीं, मैंने गाय और भागते हुए कोई गाय देखी है जो आपके साइड से गुजर गई हो?
मैंने कल ही देखी है, परसों परसों देखी है मैं।
हाँ।
डर है आज तक, लेकिन नहीं हुआ।
हाँ, रात के वक्त ना मेरी खिड़की के बाहर ना शोर हो रहा था, मैंने कहा अल्लाह खैर करे क्या हो रहा है, देखो तो सही में जाके देखा तो बहुत रश था और बहुत लोग भाग रहे थे, बहुत लोग भाग रहे थे।
हम्म हम्म।
मैंने यूं कहा किसके पीछे भाग रहे, देखा तो पीछे गाय जा रही थी और उसके पीछे जिस वैन में वो आई थी, वो सुजुकी जो होती है उसके वो भी, और साथ साथ मोटरसाइकिल, इतने सारे वॉलंटियर जो आ जाते हैं ना सारे के सारे सब उसके पीछे भाग रहे थे।
हाँ हाँ हाँ,
मैंने कहा ये मैंने सिर्फ और सिर्फ मीम्स में और वैसे देखा था, आज मैंने लाइव भी देख लिया, ये मैंने परसों ही देखा है, परसों ही देखा।
एग्जैक्टली। अच्छा,
हाँ, गाय भाग रही थी, वो दफा मैं तुम लोगों को नहीं चाहता, मुझे काटने वाले हो तुम लोग, वही बार मार के भागा था वो,
और अच्छा,
मार के वापस।
जब जानवर के ऊपर भागना सवार होता है ना, तो वो आओ देखता ना ताओ, वो बस सीधा स्ट्रेट भाग रहा होता है उसके सामने।
स्ट्रेट भाग रहा था।
बहन इसी को तो
मैंने मतलब
एग्जैक्टली।
कहते हैं इंसान और जानवर में फर्क।
लिटरली मैं वाकई ये वर्ड यूज कर रही हूँ कि दफा हो जाओ, मुझे तुम लोगों से कोई काम नहीं है, मैं सिर्फ भागूंगा।
और शाबाश।
वो इस तरह से स्ट्रेट भाग रहा था, लोग पीछे भाग रहे, हंस रहे हैं, उसके पीछे भागे जा रहे,
अच्छा, उन लोगों को शाबाश है जो कि उसको हैंडल करने के लिए, टैकल करने के लिए उसके पीछे भागते हैं, मतलब डरते नहीं है बिल्कुल।
भागते हैं, डरते नहीं हैं। ओ my God, क्योंकि
उसको पकड़ने के लिए लगे हो कि भाई अब भाई शकूर भाई तुम्हारा जानवर है, हम पकड़ के ले आएंगे।
गाय के अंदर टेक्निक ये है कि वो सींग तो मारती है, वो पीछे से भी अपनी टांगे मारती है, वो
जी। हम्म।
और दुम भी अलग चलाती है।
दुम अलग चलाती है,
और बहुत बहुत होशियार होते हैं वो ये गायें और बकरे वगैरह। बकरे बहुत शरारती होते हैं।
देखो हर बंदे को अपना बचाव करने का हक है।
हाँ, बकरे बड़े शरारती होते हैं। आप बकरों को छेड़ें जरा, ऐसे कि उन्होंने बताया।
हाय बकरे क्यों जी नहीं, सबसे मजे के होते हैं दुम्बे।
अच्छा जी, दुम्बों को
वो भी टक्कर मारते हैं, वो
हाय वो इतने क्यूट होते
वो
क्यूट
हैं,
इतने तीखे लगते हैं ना,
लगते हैं, वो क्यूट
भले
तुम्हारी सोच है।
लगते हैं।
लगे कितना मजा आता है उनसे, आप खेलें, प्यारे होते हैं बहुत।
नहीं, मैं तो बहुत डरती हूँ इस तरह की चीज़ों से। मैं सिर्फ यार अपनी गैलरी में से या कहीं और से देखना पसंद करती हूँ जब कोई जानवर उतर रहा होता है। बचपन में कितनी एक्साइटमेंट होती थी ना, किसी के अगर पता चल जाए वो गली में कोई जानवर आया, बस आप जाके नीचे खड़े हो जाते थे कि बस भाई
बिल्कुल बिल्कुल, वो एक्साइटमेंट नहीं भूलती है बचपन की ना।
नहीं ना।
और खास तौर पे वो मेरी मेमोरी में ना सेव है कि वो पहले तैयार बाकायदा उसको मेहंदी लगाई जाती थी शायद ना, कि उसको बकरों को ऐसे सर्कल से बने हुए होते थे और
हाँ,
और नहलाना भी जरूरी होता था।
फिर उनके आगे ताज पहना दिया जाता था। और हमारी नानी भेजती थी कि जाओ, मुलाजमों को भेजती थी कि जाओ इन बकरों के ऊपर ताज वाज और वो सजा कर लेकर आओ बाकायदा।
हम्म।
वो ये जो चीज़ें हम लोग
जेवरात।
अच्छा पहले की नानियां दादियां भी इन थी।
पहले इन्वॉल्व थी।
आजकल तो हम लोग पता नहीं कहाँ मसरूफ हैं बच्चों को हम बिल्कुल
मोबाइल मोबाइल,
मोबाइल वाकई वाकई हम लोग वो हर चीज़ प्रॉपर करती थी, हर न्याज, हर चीज़, हर रमज़ान क्या हो या कुछ भी हो, वो हर चीज़ प्रॉपर करती थी।
नहीं, हम तो खैर अपने कामों में मसरूफ हैं, हम वो वाले।
बिल्कुल ज़बरदस्त,
ये इवन तबारक की रोटी की जो होती है न्याज जो होती है, जो वो तक हमारे यहाँ होती थी।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
माशाअल्लाह। और प्रोग्राम का टाइम बातों बातों में पता ही नहीं चला, कुर्बानी का पहला दिन हम लोगों ने साथ गुजारा। मैं चाहूंगी आप लोग क्या मैसेज देना चाहेंगे शाज़िया जी, सबसे पहले आपसे।
मैं यही मैसेज देना चाहूँगी जो मैंने प्रोग्राम में स्टार्ट से पे कहा था कि कुर्बानी करें और उनको दें जो मुस्तहिक हैं, जो उनको दें जिनका वाकई जो जिनको महीने महीने में भी वो गोश्त ख़रीद नहीं पाते, क्योंकि गोश्त के प्राइस आप लोगों को पता है कि 1500 से 2000 रुपये पर किलो है, तो उसमें आप उन गरीबों को दें जो वाकई डिज़र्व करते हैं,
बिल्कुल बिल्कुल, what a beautiful message. Over to you Javeria, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
<clears throat> हाँ, इसी चीज़ को अगर मैं आगे बढ़ाऊँ तो मैं ये कहूँगी उन गरीबों के अलावा कि सफ़ेद पोश लोग जो हैं, जिनके घर में मरीज़ हैं और जिनको ये कहा गया हो कि उनको बकरे का गोश्त खिलाना है या छोटा गोश्त खिलाना है, तो आप ख़ास कर उनके घर इस तरह के गोश्त को पहुँचाएँ ताकि वो मरीज़ बेचारे कुछ दिन तो इस तरह की चीज़ खा के और वो सेहतियाब हो सकें।
जो वाकई बिल्कुल
दूसरा, अपनों के साथ ईद गुजारें, अपने ख़ानदान में जाएँ, दिलों से बुराइयों को दूर करें, ख़त्म करें मामलात को और बड़े मज़े से मिलें, खाएँ पिएँ, चिल आउट करें, अच्छी सी ईद मनाएँ।
ख़त्म करें। बिल्कुल
और भाई ईद मुबारक। और आप कुछ कह रही थी?
ईद मुबारक। हाँ जी, मैं आपकी ही बात को आगे बढ़ाऊंगी कि वाकई ये बात ये सही कह रही हैं कि सफ़ेद पोश जो होते हैं वो ना बोल सकते हैं, ना कुछ कह सकते हैं, ना मांग सकते हैं, क्योंकि उनकी अपनी एक इज़्ज़त नफ्स होती है।
हाँ। हम्म।
तो उनको इस प्यार से इस तरह से दें कि उनको पता भी ना चले कि आप उनकी हेल्प कर रहे हैं,
बिल्कुल।
बिल्कुल, इज्जत नफ्स किसी की मजरूआ।
वो उसको तोहफा बना के दे दें।
बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत पैगाम आप दोनों की जानिब से आया। आप लोगों को हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से ईद कुर्बा बहुत बहुत मुबारक हो।
खैर मुबारक, खैर मुबारक आप।
thank you so much, सबको बहुत बहुत मुबारक, आपको भी
आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे सेट पर आके बहुत मज़ेदार शो किया और मेरी ईद कुर्बा का पहला दिन बहुत अच्छा गुजरा आप लोगों के साथ।
thank you so much.
Thank you so much, thank you, हमें इनवाइट किया, बहुत एंजॉय किया।
और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हम लोगों को बुलाया और बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने आपके साथ
बिल्कुल नाज़रीन, इसी
और हमारी फिर मैं वही आखिर में बोलती हूँ लेकिन सही बोल जाते हैं <laughs> कि कहकशां से इतना प्यार है कि जब भी ये इनवाइट करती हैं मना नहीं कर पाते हैं, ख़ास तौर पे मैं तो मना नहीं
thank you so much,
और पहुंच जाते
कर पाती।
I love you Shazia ji, I love you Javeria ji.
हैं। <laughs> I love you too.
इसी के साथ साथ दानिश भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, नवेद भाई आपका, नदीम भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.
नाजरीन, इसी के साथ साथ प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया। पहला दिन ईद का हमने आपके साथ एंजॉय किया, मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी मज़ा आया होगा। इंशाल्लाह कल आप लोगों से मुलाकात होगी। ईद कुर्बा का जो दूसरा दिन होगा वो भी हम लोग संग मनाएंगे। MUSKURATISUBHA के साथ ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन जो Metro1 News ने आप लोगों के लिए सजाई है। इस वक्त अब वक्त हो गया है अपनी होस्ट, अपनी दोस्त, अपनी प्यारी सहेली को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल आप लोगों से मुलाकात होगी। जाते जाते पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़। जाते जाते दानिश भाई की तरफ से एक ज़बरदस्त गाना जो कि हम लोगों का दिमाग जो है वो और ज़्यादा चलाना सकते जी।